Hello everybody, welcome back. In this video we are going to cover March, February, January month art and culture complete current affair. तो it is very holistic current affair. इनको करने के बाद आपको कहीं और से art and culture का current affair करने की जरूरत नहीं रहेगी। Let us start. जो पहला टॉपिक है वो हमारा है मोहिनीअट्टम। हम जानते हैं कि मोहिनीअट्टम हमारा क्लासिकल डांस है। It is one of the eight classical dance. तो अभी रिसेंटली क्या होता है, Kerala Kalamandalam, a deemed university of art and culture, has lifted the gender restriction, so boys will be allowed to learn Mohiniyattam. ठीक है, तो पहले केरला में बॉयज अलाउड नहीं थे Mohiniyattam. It is mainly a dance of female. ठीक है, तो it is one of the classical dance है एंड इसका ओरिजिन हुआ था केरला में। ठीक है, देवदासी स्टाइल से। तो Mohiniyattam is also called as dance of enchantment, it is also called as dance of enchantress. ठीक है, तो डांस ऑफ एन्चेंट्रेस जो मोहिनी होती है वो लड़की होती है। ठीक है, एंड इस कारण इसको डांस ऑफ एन्चेंट्रेस कहा जाता है। ये डांस है वो लसिया स्टाइल में किया जाता है। ठीक है, डिस्क्राइब्ड इन दी नाट्यशास्त्र में इसको डिस्क्राइब किया गया है। एंड इसकी जो थीम है वो जनरली लव एंड डिवोशन पे बेस्ड होती है टू द गॉड विष्णु, इसकी मेजर थीम है। ठीक है, एंड इसमें 40 different type of basic movement होते हैं जिसको क्या बोला जाता है, अदावुकल बोला जाता है, अडावुकल। तो ये टर्म याद रखनी है, Adavukal is related to Mohiniyattam and what it is, basic movements. ठीक है, it follow a sign language, जो मुद्रा है उसमें फॉलो करती है, that is mentioned in the ancient treatise. एक एंशिएंट बुक है हस्त लक्षणा दीपिका, हस्त लक्षणा दीपिका, उसमें ये बताया हुआ है इसके बारे में, साइन लैंग्वेज के बारे में, तो ये उसको फॉलो करती है। ठीक है, मुद्रा उसको। एंड इसके अंदर जो म्यूजिक होता है उसको क्या बोलते हैं, म्यूजिक अकॉम्पनाइमेंट है, इट इज कॉल्ड है चोलू बोला जाता है उसको, चोलू। And the lyrics are in Manipravalam. इसके जो लिरिक्स होते हैं म्यूजिक के वो कौन सी लैंग्वेज में होती है, मणिप्रवलम। एंड मणिप्रवलम जो लैंग्वेज है वो है मिक्स है संस्कृत और मलयालम का। ठीक है, Manipravalam is a mix of Sanskrit and Malayalam. And इसमें जो वुमेन्स होती हैं डांस करती है ना, तो वो कसावू साड़ी पहनती है। ठीक है, कसावू साड़ी याद रखना है कहाँ की है, केरला की है। ठीक है, एंड इसको अभी, अ, बॉयज सीख सकते हैं। ठीक है, इसको अलाउ कर दिया गया है। तो इसके बारे में हमने क्या देखा, it is dance of enchantress dance है। ठीक है, लसिया स्टाइल में होता है। एंड अदावुकल क्या है, इट इज फॉर इसके बेसिक मूवमेंट्स हैं। एंड हस्ता लक्षण दीपिका में इसको मेंशन किया गया है, इसके साइन लैंग्वेज के बारे में, मुद्रास के बारे में। चोलू इसकी क्या होती है, मेग, अ, इसके म्यूजिक अकम्पनिस्ट होता है उसको बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात बारे में बात करते हैं चौसठ खंबा। चौसठ खंबा is also called as 64 pillars. तो it is basically a tomb है, तो 64 खंबा और 64 पिलर का ये टॉम है, दिल्ली में है, नियर दी निजामुद्दीन औलिया की जो दरगाह है उसके पास में है ये। It was built in 1623-24 में इसको बिल्ट किया गया था, ठीक है। This tomb houses the tomb of Mirza Aziz Koka का यहाँ पे टॉम है, मिर्जा अजीज कोका का, इसको मिर्जा अजीज कोका का टॉम है, ये बनवाया गया था इसके सन के द्वारा, मिर्जा अजीज कोकालतास, ठीक है, इसके सन के द्वारा बनाया गया था। एंड ये कौन था? मिर्जा अजीज कोकालतास था, ये गवर्नर था ड्यूरिंग अकबर टाइम। और ये मिर्जा अजीज कोका कौन था? Mirza Aziz Koka was the foster brother of Akbar, Akbar का फोस्टर ब्रदर था मिर्जा अजीज कोका। तो 64 खंबा is related with Mirza Aziz Koka, ठीक है, दिल्ली में लोकेटेड है ये, 64 पिलर भी कहा जाता है इसको, ठीक है, ये इसका टॉम है इसका। Next is petroglyph versus geoglyph, ये न्यूज में थी। तो पेट्रोग्लिफ्स क्या होती है? पेट्रोग्लिफ्स रॉक पे, ये रॉक है मान लेते हैं, ठीक है, तो उसके ऊपर ये रॉक, रॉक को फिर काट के, रॉक को काट के या फिर उसको क्या है खुर्द के जो इस पे पेंटिंग बनाई जाती है उसको क्या बोलते हैं? पेट्रोग्लिफ्स कहते हैं। Petroglyph is a image created by removing part of rock surface by incising, picking, carving और abrasing as a form of rock art, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक पार्ट ऑफ, अ, जो रॉक है उसको रिमूव कर लिया जाता है, फिर जो, अ, आर्ट बनती है उसको क्या बोलते हैं? पेट्रोग्लिफ बोलते हैं। रॉक पर यदि सीधी पेंटिंग करते हैं उसको क्या बोलते हैं? रॉक है, ये रॉक सरफेस है, उसके ऊपर पेंटिंग करते हैं तो उसको क्या, क्या बोलेंगे? उसको पेट्रोग्लिफ नहीं बोलेंगे, उसको बोला जाता है पिक्टोग्राफ, ठीक है। तो पेंटेड और drawn images on the rocks are not classified as a petroglyphs, they are classified as a pictograph कहा जाता है। एंड ये जनरली जो प्री हिस्टोरिक केव्स है उसमें देखने को मिलती है, ऑल ओवर द वर्ल्ड ये पाई जाती है। नेक्स्ट जो टर्म दी हुई है वो जियोग्लिफ है। तो geoglyph is a large design और motif generally longer than 4 metre. तो ये लैंड पे बनाया जाता है, स्टोन वगैरह से इसको जो मोटिव से क्या है इसको बनाया जाता है, उसको जियोग्लिफ बोलते हैं, ठीक है। एंड जब ये जमीन से ऊपर बनाया जाता है, लैंड से ऊपर बनाया जाता है, तब इसको क्या बोलते हैं? पॉजिटिव जियोग्लिफ्स कहा जाता है। एंड जब ये, अ, जमीन के बेस लेवल से नीचे बनाया जाता है, इसको खोद के बनाए जाएँगे, तब उसको क्या बोलेंगे? नेगेटिव जियोग्लिफ बोलेंगे। तो geoglyph are basically a type of land art and sometime it can be a rock art. It is created by arranging और moving the object within a landscape में इसको अरेंज करके ऑब्जेक्ट को इसको बनाया जाता है, ठीक है। Such as object can be stone, stone fragment etcetera, ठीक है। नेक्स्ट है Lahore resolution was in news. तो लाहौर रेजोल्यूशन क्या था? It is also called as Pakistan resolution कहा जाता है, ठीक है। तो पाकिस्तान नेशनल डे सेलिब्रेट किया जाता है मार्च 23 को, क्योंकि इसी दिन 1940 में मुस्लिम लीग ने लाहौर रेजोल्यूशन पास किया था, Lahore resolution was adopted by Muslim League in 1940 on 23 March. इसी दिन क्या है, पाकिस्तान का नेशनल डे सेलिब्रेट किया जाता है। This resolution was presented at Minto Park में इसको प्रेजेंट किया गया था लाहौर में, ठीक है। एंड मिंटो पार्क का भी नाम क्या है, इकबाल पार्क है। It was written by, Lahore resolution was written by Mohammad Zafrullah Khan. तो it was written by Mohammad Zafrullah Khan. And ये लाहौर रेजोल्यूशन था, ये प्रेजेंट किसके द्वारा किया गया था, ए के फजलुल हक, ए के फजलुल हक के द्वारा इसको प्रेजेंट किया गया था। Who was he? A K Fazlul Haq was the first prime minister of Bengal during the British government, ठीक है। तो ब्रिटिश रूल के दौरान first prime minister of Bengal था कौन, ए के फजलुल हक, ए के फजलुल हक, ठीक है। उसने इसको प्रेजेंट किया था। But it was written and Lahore resolution was written and prepare by Mohammad Zafrullah Khan ने इसको, अ, लिखा था और इसको प्रिपेयर किया था और उसके द्वारा प्रेजेंट इसके द्वारा किया गया था ए के फजलुल हक खान के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट इज कास खाकसार ट्रेजेडी। खाकसार ट्रेजेडी है, आ, इसमें क्या हुआ था कि a member of Muslim group, एक ये एक मुस्लिम्स का एक ग्रुप हुआ करता था खासगार, ठीक है, उनको क्या है मारा गया था लाहौर में, ठीक है, 19 मार्च 1940। When they were fighting for their independence, ये प्रोटेस्ट कर रहे थे तब उनको पे है क्या है गोलियाँ चलाई गई थी ब्रिटिश के द्वारा, जैसे कि, आ, जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ था उसी तरह से ये रिलेटेड है खाकसार ट्रेजेडी, ठीक है, मुस्लिम से रिलेटेड है ये, ये 19 मार्च 1940 में हुई थी, ठीक है। उसी के बाद में फिर क्या है 23 मार्च को फिर इसका जो सेंटिमेंट था उसको फायदा उठाते हुए मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान रेजोल्यूशन प्रेजेंट कर दिया था 1940 में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट टॉपिक वो हमारा है मजूली मास्क। तो मजूली क्या है, आसाम में एक, अ, लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है, ब्रह्मपुत्रा रिवर पे लोकेटेड है, ठीक है। तो Majuli is the riverine island, उसकी एक आर्ट है मजूली मास्क, ये मास्क बनाते हैं मजूली मास्क, ठीक है, उसको जीआई टैग दिया गया है। तो Majuli mask is a GI tag from Assam, ठीक है। एंड ये श्रीमंता शंकरदेव है, शंकरदेव ने इस आर्ट को एस्टेब्लिश किया था, आर्ट ऑफ मास्क मेकिंग को इसको बनाया था। And through a play called as Chinha Jatra. तो इसको जो चिन्ह है, चिन्ह बनाने पहचानने के लिए क्या है, चिन्ह जतरा बनाने के लिए, आ, ये मास्क मेकिंग आर्ट बनाई जाती है। इसमें ये लोग है हैंडमेड मास्क बनाते हैं। तो Majuli mask are handmade mask made of bamboo, clay, dung, cloth, cotton, wood, ये सारा इसका मटेरियल का यूज करते हैं, जो लोकली अवेलेबल मटेरियल होता है उसको यूज करते हैं, उसको बनाया जाता है। It is a integral part of Sankardev tradition का इंटीग्रल पार्ट है। शंकरदेव ट्रेडिशन क्या है, ये एक नियो वैष्णवाइट ट्रेडिशन है, ठीक है, विष्णु भगवान को डेडिकेटेड। एंड शंकरदेव ने ही हम जानते हैं कि क्या है, भावनाज की रचना की थी। It is use to depict the characters in the bhaonas, ठीक है। भावनाज क्या होते हैं, एक थिएट्रिकल परफॉर्मेंस होती है भावनाज, याद रखना है कि ये स-, शंकरदेव के द्वारा शुरू किए गए थे भावनाज, एंड थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है। एंड इसमें ये जो गॉड है, गॉड है एंड जो एविल है, दोनों को रिप्रेजेंट करने के लिए मास्क का यूज किया जाता है, ठीक है। तो Majuli mask is related with Assam, ठीक है।
ये हैंडमेड मास्क होते हैं, इसको जीआई टैग मिला है। Next is Majuli manuscript painting. Majuli की ही मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग है एक, उनको भी क्या है जीआई टैग मिला है। एंड सोलहवीं सेंचुरी में इनको शुरू किया गया था ये पेंटिंग, ठीक है। ये इसको जो पेंटिंग है वो सांची के पेट पे की जाती है या फिर manuscript these are made on the bark of Sanchi tree की बार्क पे बनाई जाती है और अगर ट्री के बार्क पे ये बनती है, सांची की पेट पे और on the, uh, bark of the Sanchi tree, ठीक है। This, this is made from the homemade ink से ये मैन्युस्क्रिप्ट बनाई जाती है। The earliest example of an illustrated manuscript is said to be rendering of the Adhyaya Dasama of the Bhagavad Puran in Assamese by Shankardev के द्वारा इसको यूज किया गया था इन दी अध्याय दसमा ऑफ भगवत पुराण में, ठीक है। इनको जो मजूली मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग थी उनको क्या है, अहो, अहोम किंगडम है, उन्होंने क्या है, अ, पैट्रोनाइज किया था। तो अहोम किंग ने इसको पैट्रोनाइज किया था मजूली मैन्युस्क्रिप्ट को। एंड इसका यूज कहाँ पे किया गया था, इसमें यूज किया गया था दसमा जो भगवत पुराण में इसका जो लिखे गए थे शंकरदेव के द्वारा, उसको में इसका यूज किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है रूपा, रूप या फिर रूपा तारकसी, ठीक है। रूप तारकसी इज ए जीआई टैग दिया गया है, ये एक आर्ट है फ्रॉम उड़ीसा से है, ठीक है। तो उड़ीसा में ये तार का क्या मतलब होता है, तार इज वायर होते हैं, ठीक है, और कसी होती है जैसे नक्काशी करते हैं ना वैसे, ठीक है। तो कसी मतलब टू डिजाइन। तो इसमें क्या होता है, सिल्वर ब्रिक से वायर निकाले जाते हैं, सिल्वर ब्रिक से वायर निकाले जाते हैं और फिर उससे क्या है ये बनाई जाती है। तो silver brick are transmitted, uh, transformed into the thin wires और the foil that are used to create the jewellery और शोपीस बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है तारों से, ठीक है। तो Rupa Tarkashi is GI tag from Orissa, ये सिल्वर फिलिग्री की आर्ट है उड़ीसा की, ठीक है। Next is Pritzker architecture prize 2024। Pritzker architecture prize है वो आर्किटेक्चर के फील्ड में दिया जाता है, आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर का नोबेल भी कहा जाता है इसको। तो it was won by Japanese nationalist Riken Yamamoto. तो रिकेन यामामोटो को ये प्राइज दिया गया है, प्रिट्जकर प्राइज। तो याद रख लो कि मोटो आदमी को मोटू को दे दिया गया है, मोटू को ये प्रिट्जकर प्राइज दे दिया गया है, ठीक है। 2018 में बालकृष्ण दोषी जो भारत से थे उनको ये प्राइज दिया गया था, only Indian to win this prize, ठीक है। नेक्स्ट इज शीतल देवी। तो शीतल देवी को अभी इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस कर दिया है national person with disability icon. तो इसका इलेक्शन कमीशन का आइकन बनाया गया है इनको, शीतल देवी को, national person with disability icon. अ, ये एक वंडरफुल लेडी हैं, ठीक है। अ, ये इनके हाथ नहीं है, ठीक है। दिस इज पैरा आर्चर है और इन्होंने क्या है अभी बहुत सारे गोल्ड जीते थे एशियन पैरा गेम्स 2023 में, ठीक है। तो काफी इंस्पिरेशन है, ले सकते हो आप इनसे।
एशियन पैरा गेम्स में इन्होंने काफी गोल्ड जीते थे, गोल्ड मेडल जीते थे। इनके हाथ नहीं है दोनों, एंड इनको national person with disability announce कर दिया गया है आइकन इलेक्शन कमीशन के द्वारा। इन्होंने अर्जुन अवार्ड, अर्जुना अवार्ड भी जीता हुआ है, ठीक है, Sheetal Devi. Next is UNESCO world heritage committee की मीटिंग हुई थी, ठीक है। तो इसका 46 सेशन है वो इंडिया होस्ट करेगा एंड पहली बार है इंडिया यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है उसको होस्ट करने जा रहा है, ठीक है। And it this committee UNESCO की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है, this was established under the world heritage convention 1972, that is also called as convention for protection of world cultural and natural heritage. तो convention for protection of world cultural and natural heritage और वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन 1972 के अंदर ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है बनाई गई थी। It was made in 1972 and it जो रेजोल्यूशन था वो अडॉप्ट किया गया था जनरल कॉन्फ्रेंस ऑफ यूनेस्को के द्वारा, ठीक है। इस कमेटी में 21 मेंबर्स हैं। तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी में कितने मेंबर हैं? 21 मेंबर्स हैं, इंक्लूडिंग इंडिया इसका पार्ट है, ठीक है। इसके मेंबर है वो 6 ईयर के लिए चुने जाते हैं, 6 ईयर इनका टर्म होता है, ठीक है। रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है इस कमेटी की? इस कमेटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है to define the use of the world heritage fund है, तो उसको कैसे यूज करेंगे, and it allocate the financial assistance भी देती है कंजर्व करने के लिए, and it prepare the world heritage committee है, it prepare the world heritage site की लिस्ट प्रिपेयर करती है, एंड इट जो मॉनिटर करती है कंजर्वेशन एफर्ट को ये मॉनिटर करती है, ठीक है। नेक्स्ट देखोगे तो इजराइल एंड लिचस्टीन है, Israel and Liechtenstein are not the member of UNESCO के मेंबर नहीं है, ठीक है। याद रखना है कि इजराइल और लिचस्टीन यूनेस्को के मेंबर नहीं है। यूएसए ने अभी इसको दोबारा ज्वाइन कर लिया है यूनेस्को को, ठीक है। USA is a member of UNESCO now, ठीक है। UNESCO world heritage site, India ने क्या है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में की टेंटेटिव लिस्ट में 6 लिस्ट को प्रपोज किया है, छह, अ, छह साइट्स को प्रपोज किया है इंडिया ने। एक यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की टेंटेटिव लिस्ट होती है, ठीक है। 2024-25 के लिए इंडिया ने इसको प्रपोज किया है। अ, कोई भी साइट है जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर करने से पहले उसको टेंटेटिव लिस्ट में भेजा जाता है, उसमें इंक्लूड किया जाता है, फिर उसके बाद में उसको वर्ल्ड हेरिटेज, अ, साइट डिक्लेयर किया जाता है यूनेस्को के द्वारा। तो इंडिया पहले इसको भेजेगा यूनेस्को की, अ, वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी को, फिर वो इसको डिसाइड करती है, ठीक है। तो इंडिया ने किस किस को प्रपोज किया है? 6 sites, Gwalior fort, the historical ensemble of Dhamnar, the Bhojeshwar Mahadev temple of Bhojpur, rock art site of the Chambal valley, then Khuni Bhandar of Burhanpur and then Gond monument of Ramnagar Mandla. तो ये 6 साइट है जो इंडिया ने प्रपोज की है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज टेंटेटिव लिस्ट में। इनके बारे में हम अब डिटेल में देखते हैं। ग्वालियर फोर्ट, तो ग्वालियर फोर्ट ग्वालियर में लोकेटेड है, ठीक है। तो ग्वालियर का नाम कैसे पड़ा है? अ, तो वहां पे ग्वाले हुआ करते थे। ग्वाले क्या है, जो काउ हर्ड को चराते हैं उनको ग्वाले कहा जाता है। तो वहां पे वो हिल पे वो, अ, काउ हर्ड रखा करते थे, उसी के नाम पे ग्वालियर का नाम पड़ा है। It is called as Gibraltar of India बोला जाता है इसको। And it is located on Gopachal hill पे लोकेटेड है। तो Gwalior fort is located on Gopachal hill. तो गोपा क्या होते थे, जो काउ को चराते थे उसको गोपा हेड बोला जाता था एंशिएंट टाइम में, हम जानते हैं। तो ये उसी के नाम पे इसका हिल रखा, हिल के नाम पे पड़ा हुआ है। एंड इसका जो है, इसको जो 500, अ, फोर्ट बनाया गया था तोमर डायनेस्टी के द्वारा 525 सीई में, ठीक है, 525 सीई में इसको बनाया गया है तोमर डायनेस्टी के द्वारा। ग्वालियर फोर्ट पुराना किला है ये ग्वालियर का। एंड जो उसके बाद में क्या है, यहाँ पे बहुत सारे किले बनते हैं, ठीक है, और भी डायनेस्टी का यहाँ पे रूल होता है धीरे धीरे। It is a unique amalgam of the Rajput, Mughal and Hindu style का यूनिक अमलगम है। फेमस मॉन्यूमेंट एंड आर्किफेक्ट देखोगे तो ग्वालियर है ना, ग्वालियर के चारों ओर एक ग्वालियर फोर्ट है, तो वहां पे क्या है, फोर्टिफिकेशन किया गया है। 700 के करीब, 700 से सी में ये पूरा हो जाता है इसके द्वारा, सूर्य सेन के द्वारा ये पूरा हो जाता है, सूरज सेन के द्वारा इसको बनाया गया है, ठीक है, सूरज सेन के द्वारा बनाया गया है। इसका फोर्टिफिकेशन है वो सूर्य सेन के द्वारा कंप्लीट होता है, ठीक है। तो इसमें कौन कौन से मॉन्यूमेंट्स है, फेमस, फेमस मॉन्यूमेंट है ग्वालियर में। चतुर्भुज टेम्पल है यहाँ पे, जिसमें जीरो कार्व किया गया है, उसकी वॉल पे क्या है, जीरो कार्व किया गया है, ठीक है। उसके अलावा सास बहू का जो टेम्पल है, सास बहू टेम्पल और आल्सो कॉल्ड एज शस्त्र बाहु टेम्पल कहा जाता है इसको। It is dedicated to Lord Vishnu and it was built by सास बहू का टेम्पल था जो किसके द्वारा बनाया गया था, किंग महिपाल के द्वारा बनाया गया था। And he belong to the which dynasty, Kachchha Pagat dynasty of Gwalior को ये बिलोंग करते थे। एक हजार बानवे तिरानवे में इसको बनाया गया था सास बहू का टेम्पल, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे तेली का मंदिर भी है। तेली का मंदिर है is built in Dravidian style architecture में बनाया गया है। It was built by Pratihara king Mihir Bhoj के द्वारा इसको बनाया गया था। तेली का मंदिर मिहिर भोज के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे गुरुद्वारा है, दाता बंदी छोड़ का गुरुद्वारा, दाता बंदी छोड़ का गुरुद्वारा है, जहां पे छठे सिख गुरु थे हरगोविंद साहिब जी, उनको अरेस्ट किया गया था एंड यहाँ पे इनको कैप्टिव में रखा गया था जहांगीर के द्वारा, ठीक है, हरगोविंद साहिब को। इसके अलावा यहाँ पे सिद्धांचल जैन टेम्पल भी है ग्वालियर फोर्ट में, सिद्धांतल, सिद्धांचल जैन टेम्पल केव्स है जिसको जो बनाई गई थी 7 से 8वीं सेंचुरी में, 7 से 15वीं सेंचुरी में। सेकंड जो हमने देखा, सेकंड जो टेंटेटिव लिस्ट में प्रपोज किया गया है वो है हिस्टोरिक एंसेंबल ऑफ दामर, ठीक है। ये आप देख सकते हो, ये केव्स है। तो these are the basically cave, historic ensemble of Damnagar. These are the caves located in Mandsaur district of Madhya Pradesh में ये केव्स लोकेटेड है, ठीक है। They belong to fifth to seventh century की ये केव है, fifth to seventh century CE. And these are series of Buddhist cave भी है, यहाँ पे हिंदू टेम्पल भी देखने को मिल जाता है। तो Buddhist as well as Hindu architecture का एग्जाम्पल है। एंड यहाँ पे हिंदू टेम्पल कॉम्प्लेक्स है वो कौन सा है, धर्म राजेश्वर टेम्पल यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे बड़ी कचहरी है, बड़ी कचहरी या फिर Bari Kacheri is the large courtyard है एंड भीमा बाजार है। क्या है? These are the two outstanding cave है यहाँ पे। इसमें हिस्टोरिकल एंसेंबल ऑफ दामनगर में दो इंपॉर्टेंट केव कौन कौन सी है? बड़ी काचेरी या फिर बड़ी काचेरी एज वेल एज भीमा बाजार, ठीक है। यहाँ पे स्टेचू ऑफ गौतम बुद्धा का स्टेचू है in the sitting position as well as nirvana के पोस्चर में यहाँ पे स्टेचू है इसमें गौतम बुद्धा का। एंड इन केव्स को एक्सप्लोर, एक्सप्लोर किया गया था जेम्स टोड के द्वारा 1821 में। इसके अलावा जेम्स फर्गूसन ने भी इसको एक्सप्लोर किया था 1845 में। फिर अलेक्जेंडर क्यूमिंग, क्यूनिंगन ने अठारह सौ चौसठ पैंसठ में किया था, ठीक है। तो ये केव्स हैं, याद रखना है, historical ensemble of Damnagar, these are the caves located in the Mandsaur district of Madhya Pradesh, ठीक है। बुद्धिस्ट एंड हिंदू केव्स हैं दोनों। एंड यहाँ पे धर्मराजेश्वर का टेम्पल भी है और बड़ी काचेरी एंड भीमा बाजार यहाँ पे टू इंपॉर्टेंट केव है। गौतम बुद्धा के स्टेच्यू है in sitting and nirvana position. James Tod ने इसको पहली बार डिस्कवर किया था। Next is the Bhojeshwar Mahadev temple in Bhojpur. तो भोजेश्वर महादेव टेम्पल है ये भोजपुर में है, इसको बोला जाता है सोमनाथ ऑफ ईस्ट। तो सोमनाथ ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है। It is dedicated to Lord Shiva को डेडिकेटेड है। ये शिवलिंग है यहाँ पे, ये शिवलिंग आप देख सकते हो, ठीक है। तो it is named after the Parmara king Bhoj के नाम पे इसको नाम रखा गया है। It is located on the bank of the river Betwa river in the Raisen district of Madhya Pradesh में ये पड़ता है। तो भोजेश्वर टेम्पल, भोजेश्वर यानी कि किंग भोज के नाम पर रखा गया है, परमारा किंग, किंग भोज के नाम पे इसको रखा गया है। And it is dedicated to Shiv, Somnath of east भी कहा जाता है इसको। इसको बनाया गया था 1010 से 1053 एडी में इसको बनाया गया था। And it is example of Bhumija style of temple architecture का एग्जाम्पल है। And it is was influenced by the Dravidian style. They have high towering shikharas होते हैं एंड ऑर्नोट्स कार्विंग होती है। यहाँ पे मासिव लिंगा पाया जाता है, यहाँ पे लिंगम पाया जाता है, ठीक है, शिव जी का लिंगम यहाँ पे देखने को मिलता है, लगभग 4 मीटर का हाइट का है ये, ठीक है। तो याद रखना है कि भोजेश्वर महादेव टेम्पल है वो भोजपुर में है। कहाँ पे है ये? ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। It is located on bank of Betwa river. Next is rock art sites of Chambal valley. तो चंबल वैली में रॉक आर्ट बनाई गई है, ठीक है। तो उसके जो कैचमेंट एरिया है वहाँ पे ये आपको देखने को मिल जाएगी। आ, वहाँ पे जो हिल्स वगैरह है वहाँ पे ये रॉक आर्ट्स है, ये देखने को मिलती है, ठीक है। चंबल का ओरिजिन कहाँ से होता है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओगे। नेक्स्ट इज, हमने देखा था जो पांचवा है वो खूनी भंडार, खूनी भंडार ऑफ बुरहानपुर, ठीक है। These are the underground water management system है, खूनी भंडार, अजीब सा नाम है ना खूनी। तो these are the underground water management system है, इसको बनाया गया था 1615 में। They were built in sixteen hundred sixteen hundred fifteen by the Abdul Rahim Khane Khan के द्वारा इसको बनाया गया था, ठीक है।
Next is the Gond monument of Rampur. तो नेक्स्ट है वो गोंड मॉन्यूमेंट ऑफ रामनगर है, रामनगर का that is located in Mandla में लोकेटेड है। तो गोंडवाना, तो ये बिलोंग करता है गोंड ट्राइब है, उनसे रिलेटेड है ये। तो Gondwana is traditional home of the Gond tribe का। गोंडवाना कहाँ पे लोकेटेड है? गोंडवाना रीजन था वो था एमपी, छत्तीसगढ़ और, अ, महाराष्ट्र वाले रीजन में पड़ता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे मोती महल है, इसका जो गोंड ट्राइब का एक इंपॉर्टेंट किंग था, गोंड किंग हरदेव सिंह, जिसने बनाया था मोती महल बनाया था, ठीक है। Moti Mahal was built by him in सोलह सौ सतासठ ईस्वी में इसको बनाया गया था ऑन दी नर्मदा रिवर के किनारे पे, ठीक है। गोंड मॉन्यूमेंट ऑफ रामनगर में इसको बनाया गया था, रामनगर में मोती महल, ठीक है। इसके अलावा भी क्या है, गोंड रूलर हृदय सिंह है, उसके द्वारा जो ये किंग है उसके द्वारा मोती महल के अलावा क्या क्या है और बनाया गया है, मोती महल बनाया गया है, राय भगत की कोठी बनाई गई है, विष्णु मंदिर बनाया गया है, बेगम महल बनाया गया है, दल बदल महल भी बनाया गया है। ये एग्जाम्पल देख सकते हो आप इसका इमेज में। नेक्स्ट ये जो छह साइट होगी कौन कौन सी है जो हमने प्रपोज की है, याद रखनी है। Gwalior fort, historic ensemble of Damnagar, Bhojeshwar Mahadev temple at Bhojpur, rock site of Chambal valley and Khuni Bhandara of Burhanpur and Gond monument of Ramnagar Mandla, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है काजी नींबू। तो ये एक नींबू है, ठीक है, काजी नींबू है, ये नींबू है जिसको असम गवर्नमेंट ने अपना स्टेट का फ्रूट, स्टेट फ्रूट डिक्लेयर किया है। तो दिस नींबू has been declared as a state fruit. तो काजी नींबू हैज डिक्लेयर्ड बाय असम के द्वारा, ठीक है। It is a citrus lemon. तो अभी हम फरवरी के करंट अफेयर पे आ जाते हैं। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है दीपा स्तंभ, दीप स्तंभ या फिर द्वीप स्तंभ कह सकते हो। These are the lamp post होती है। 400 साल पुराना एक, लगभग 390 साल पुराना एक, आ, दीपा स्तंभ या फिर लैंप पोस्ट है, वो डिस्कवर किया गया था नालगोंडा तेलंगाना में, ठीक है। एंड ध्वजा स्तंभ क्या होता है, ध्वज क्या होता है, फ्लैग होता है। तो these are the flag poles. And दीप क्या होता है, दीपा यानी कि द्वीप से रिलेटेड है, दीप है, दीपक से रिलेटेड है, दीपक से लैंप, लैंप पोस्ट हुआ करती थी। एंड ये नालगोंडा तेलंगाना में ये पाई गई थी। एंड जनरली ये जो, अ, दीप स्तंभ होते हैं ना वो गोवा में देखने को मिलते हैं, ठीक है, on the coast line of the Goa. तो डेक्कन रीजन में क्या है, ये रेयर पाए जाते हैं। एंड ध्वज स्तंभ है वो पार्ट है, ध्वज स्तंभ है वो टेम्पल का ध्वज होता था ना, तो टेम्पल के पार्ट होते थे, टेम्पल पे वो ध्वज लगा होता है उसका टेम्पल आर्किटेक्चर में, ये साउथ इंडिया में ये देखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड जबकि दीप, जो दीपा स्तंभ है ये आपको गोवा में देखने को मिलता आता है, कोंकण कोस्ट पे, ठीक, इधर गोवा में नहीं। तो ये अभी यहाँ पे क्या है, एविडेंस मिला था इसलिए ये न्यूज में था। नेक्स्ट इज अत्तुकल पोंगाला।
नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हमारा है अतुकल पोंगाला। तो Attukal Pongala is also called as Sabarimala for women कहा जाता है। ये वुमेन्स की लार्जेस्ट यहाँ पे गैदरिंग होती है, ठीक है। It is ten day religious festival होता है, celebrated in the Attukal Bhagavathi temple in Thiruvananthapuram, Kerala में इसको सेलिब्रेट किया जाता है अत्तुकल भगवती टेंपल में, ठीक है। It is called as Sabarimala of women, women की लार्जेस्ट गैदरिंग होती है यहाँ पे। द पोंगेला, द पोंगाला है, जो पोंगाला की प्रिपरेशन होती है वो स्टार्ट होती है with ritual, that is ritual is called as Addu put, इसको बोला जाता है, इसको अड्डू पुवेट्टू बोला जाता है रिचुअल, इसके साथ ये बिगिनिंग होती है। इसके बाद में यहाँ पे फिर लाइटिंग ऑफ पोंगाला हार्थ की लाइटिंग की जाती है, फायर फ्लेस को लाइटिंग किया जाता है, जिसका नाम, जिसको क्या बोला जाता है ये आप देख सकते हो, पांड्रिया डुप्पू, ठीक है। नेक्स्ट है संत रविदास या फिर संत रविदास। तो संत रविदास की अभी, अ, जो इनका जन्म हुआ था माघ पूर्णिमा के दिन जन्म हुआ था, ठीक है। ही वाज बॉर्न इन तेरह सौ सतहत्तर सीई में इनका जन्म हुआ था, thirteen hundred seventy seven CE in Varanasi में ये जन्मे थे, ठीक है, उत्तर प्रदेश में। Guru Ravidas is a Indian mystic poet है, सोशल रिफॉर्मर है, स्पिरिचुअल गुरु है। Also known by the name of Raidas, Rohidas या फिर रूहीदास, रोहिदास या फिर रूहीदास इसको कहा जाता है इनको। देन इनकी जो इकतालीस पोइम है, लगभग इकतालीस पोइम है, इकतालीस पोइम है, they are included in the Adi Granth of Sikh, Sikh का जो होली ग्रंथ है उसमें इंक्लूड की गई है, ठीक है। And Adi Granth is also called as eleventh Guru कहा जाता है। ये फाउंडर ऑफ द, अ, जो रविदास जी हैं वो रविदासिया रिलीजन के फाउंडर हैं एंड ये स्पिरिचुअल गुरु है मीराबाई के। नेक्स्ट है Subika painting. Subika painting they belong to the, these are the ancient painting from the Manipur से एंशिएंट पेंटिंग है, they belong to the Meitei people से बिलोंग करती है। तो मेती पीपल जो है वो नॉर्थ ईस्ट में रहते हैं, ठीक है, तो मणिपुर में भी ये पाए जाते हैं। They were used in the puyas, तो जो पेंटिंग थी इनका यूज किया गया था पुयाज में। पुयाज क्या है? These are the archaic Manipuri hand manuscript हुआ करती थी। तो मणिपुरी पुरानी एंशिएंट टाइम में मैन्युस्क्रिप्ट हुआ करती थी, हाथ से वो लिखते थे, तो उनमें क्या है, इन पेंटिंग का यूज करते थे। एंड जो, अ, मैन्युस्क्रिप्ट होती थी उनको क्या बोलते थे, पुयाज बोलते, बोला जाता है पुयाज। एंड उसमें क्या है, सुबिका पेंटिंग का यूज किया जाता था। तो Subika painting is related with Manipur, Meitei people से रिलेटेड है, ठीक है। इसकी छह सर्वाइविंग स्क्रिप्ट मैन्युस्क्रिप्ट अभी भी पाई जाती है। तो इनमें सब में क्या है, नाम में सुबिका जड़ा हुआ है, सुबिका, सुबिका अचोबा, सुबिका लाइसबा, ठीक है। तो ये सारी इसमें छह आपको दी हुई है, जिसमें से क्या है, सुबिका लाइसबा इंपॉर्टेंट है। The visual images found in the Subika Laisba manuscript are painted on headman paper और बार्क ट्री पे इनको पेंट किया जाता है, ठीक है। तो सुबिका से आप देख सकते हो कि सुबिका क्या है, दीज आर द पेंटिंग है, पेंटिंग है, ठीक है। एंड सुबिका से एसोसिएटेड हो जाए तो ये सिक्स मैन्युस्क्रिप्ट भी है इसकी।
Next is Sammakka Saralamma Jatara. Sammakka Saralamma Jatara ये न्यूज में था, ठीक है। तो Sammakka sir-, Saralamma is one of the largest tribal festival है, तेलंगाना का है ये, ठीक है। तो इसको तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है, ट्रा-, ट्राइबल फेस्टिवल है, हर दो साल बाद होता है। It is celebrated every two year biennially ये सेलिब्रेट किया जाता है इन द मेदाराम विलेज, ठीक है। It is a festival with no Vedic और ब्राह्मणिक इन्फ्लुएंस नहीं होता है इस पे। It is also the state festival of Telangana. तो Sammakka sir-, Saralamma is a state festival of Telangana है। इट को, तो इसमें क्या है, समक्का और सरला अम्मा है। समक्का और सरला अम्मा क्या है, दोनों एक, अ, माँ बेटी थी। Saralamma was mother and Sammakka क्या थी, बेटी थी, ठीक है, शी वाज द डॉटर। तो इन दोनों ने क्या है फिर, अ, लड़ाई लड़ी थी, ठीक है, अन्याय के खिलाफ, तो इसलिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। It commemorate the fight of the mother and daughter Sammakka and Saralamma with the reigning ruler against the unjust law, ठीक है। तो रूलर्स के खिलाफ इन्होंने लड़ाई लड़ी थी किसी पुराने टाइम में। तो people offer the Bangaram gold offer करते हैं in the form of jaggery, uh, as a quantity equal to the their weight to the goddess को ऑफर करते हैं। एंड तो ये फिर उसको बहा दिया जाता है जंपना वगु रिवर में, इसको बहा दिया जाता है। जंपना वगु है वो ट्रिब्यूटरी है गोदावरी की, ठीक है। तो Jampanna Vagu river is related with Sammakka Saralamma Jatara के साथ रिलेटेड है, जो कि एक ट्रिब्यूटरी है गोदावरी की, ठीक है। एंड ये स्टेट फेस्टिवल है तेलंगाना का, याद रखना है। एंड ये तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है दो साल बाद, tribal festival. Next is Swami Dayanand Saraswati, इनकी अभी दो सौवीं बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की है, ठीक है। तो सत्यार्थ प्रकाश इनके द्वारा लिखी गई थी अठारह सौ पचहत्तर में। इन्होंने क्या है रिटर्न टू वेदास बोला था वहां पे, ठीक है। एंड आर्य समाज इनके द्वारा बनाया गया था अठारह सौ पचहत्तर में। एंड इन्होंने एंग्लो वैदिक स्कूल एस्टेब्लिश किए थे स्वामी दयानंद जी ने। तो Arya Samaj was basically a monotheistic Hindu order था that rejected the ritualistic tradition and social dogmas of Orthodox Hinduism and promoted a united Hindu society on the basis of Veda, ठीक है। तो इन्होंने बोला था कि बैक टू वेदास, हमें वेदास को, आ, प्रमोट करना चाहिए थे, इन्होंने प्रमोट किया था स्वामी दयानंद जी ने, ठीक है। Arya Samaj played a key role in the cultural and social awakening of the country by its emphasis on social reform and education, ठीक है। स्वामी दयानंद जी ने क्या है टेन फाउंडिंग प्रिंसिपल दिए थे आर्य समाज को, वो आपको पता होनी चाहिए, स्टैटिक का पोर्शन है, ठीक है। He claimed that caste, Swami Dayanand ji ने बोला था कि caste is not supposed to be hereditary नहीं होनी चाहिए, but rather on the basis of individual के टैलेंट के आधार पे, जो ऑक्यूपेशन के आधार पे ये कास्ट होनी चाहिए, नॉट हेरिडिटरी, ठीक है। And he is credited, Swami Dayanand is credited to use the first, इन्होंने क्या है पहली बार स्वराज टर्म का यूज किया था, ठीक है, इन अठारह सौ पचहत्तर। सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ने इनको क्या बोला है, मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया बोला है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो भारत के दूसरे प्राइम मिनिस्टर दूसरे प्रेसिडेंट थे, उन्होंने इसको क्या बोला है, इनको बोला है दयानंद सरस्वती जी को मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया बोला है, याद रखना है, ठीक है। वैसे कौन है, राजा राम मोहन राय को बोला जाता है ना, वैसे स्वामी ये सर्वपल्ली राधाकृष्णन के द्वारा इनको बोला गया है, ठीक है। नेक्स्ट मैं पानी पी लेता हूँ एक मिनट। नेक्स्ट है ये नेक्स्ट टॉपिक है वो Chevalier de la Legion d'Honneur, ये अवार्ड है, ये फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, वो शशि थरूर को अभी दिया गया है। शशि थरूर कांग्रेस के एक लीडर है, तो knight of the Legion of the Honour award है, इसको बोला जाता है Chevalier de Legion d'Honneur award, ये इनको दिया गया है शशि थरूर को। एंड इस अवार्ड को 1802 में नेपोलियन के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था, नेपोलियन बोनापार्टे के द्वारा। एंड ये पहली बार किसको दिया गया था, दुर्गाचरण रक्षित जी को दिया गया था। First Indian was Durgacharan Rakshit थे, अभी रिसेंटली इनको शशि, शशि थरूर जी को दिया गया है फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, ठीक है। तो ये, ये मत बोल देना कि ये पीएम मोदी जी को दिया गया है, ठीक है, शशि थरूर को दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट इज ज्ञानपीठ अवार्ड। तो अभी ज्ञानपीठ अवार्ड दिए गए हैं। तो Jnanpith award were established in 1961 में एस्टेब्लिश हुए थे। These are the highest literary award in India. These are presented annually by the Bharatiya Jnanpith के द्वारा इनको प्रेजेंट किया जाता है। They only be conferred upon a Indian citizen, तो ये इंडियन सिटीजन को ही दिया जा सकता है। ज्ञानपीठ अवार्ड है वो इंडियन सिटीजन को दिए जाते हैं। एंड द लैंग्वेज एटीन एट्थ शेड्यूल में जो 22 लैंग्वेज है उनको प्लस इंग्लिश, तो 22 लैंग्वेज एट्थ शेड्यूल में है, उनको मिला के प्लस इंग्लिश, तो 23 लैंग्वेज में इनको दिया जा सकता है, ठीक है। एंड ये पोस्ट होमेसली नहीं दिए जाते हैं, ठीक है, यदि किसी की डेथ हो जाती है तो उसके बाद में उसको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। इस ज्ञानपीठ अवार्ड में 11 लाख रुपए कैश दिए जाते हैं, 11 लाख कैश दिया जाता है और एक स्टेचू होता है वाग्देवी का, वो दिया जाता है। इसके अलावा एक साइटेशन भी दिया जाता है। तो फर्स्ट रिसिपिएंट था इसका जो ज्ञानपीठ अवार्ड का, तो वो था जी शंकरा कुरुप पोएम्स था, ठीक है। एंड इनकी जो पोएम हुआ करती थी ओडाकुजाल, तो इनको दिया गया था first was Malayalam writer G Shankara को दिया गया था पहली बार ज्ञानपीठ अवार्ड, ठीक है, इनकी पोएम के लिए, ओडा कुजुल के लिए। नेक्स्ट इज अभी फिफ्टी एट्थ ज्ञानपीठ अवार्ड दिए गए हैं, ठीक है, अठावनवें ज्ञानपीठ अवार्ड दिए गए हैं, दो लोगों को दिए गए हैं। गुलजार को दिया गया है जो म्यूजिशियन, जो लिरिस्ट है, पोइट एंड लिरिस्ट है, गुलजार है, उनको दिया गया है, ये जो इमेज में देख सकते हो, ठीक है। एंड संस्कृत स्कॉलर हैं जगतगुरु राम भद्राचार्य, राम भद्राचार्य जी को दिया गया है, ठीक है। तो ये किस किस को दिया गया है, fifty eighth Jnanpith award has been given to Gulzar and Jagadguru Ram Bhadracharya ji, ठीक है। Gulzar is also called as संपूर्ण सिंह कालड़ा, तो संपूर्ण सिंह कालड़ा को गुलजार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इनका पेन नेम क्या है? गुलजार है, गुलजार के नाम से लिखते हैं संपूर्ण सिंह कालड़ा जी। इन्होंने क्या है, बहुत सारे गाने लिखे हैं उर्दू, ठीक है। एंड इनका जो फेमस सॉन्ग है जय जय हो लिखा लिखा है, ठीक है। स्लमडॉग मिलियनेयर का जो सॉन्ग है जय हो, उसके लिए इनको ऑस्कर भी मिला था 2009 में। एंड इन्होंने एक नया जेनरे डेवलप किया है जिसको बोला जाता है त्रिवेणी स्टाइल, ठीक है। नया जेनरे है जिसका नाम क्या है? त्रिवेणी, विच इज ए, इसमें तीन लाइन की पोएम होती है, non Muqaffa poem of three lines, ठीक है। Triveni style is related with Gulzar और संपूर्ण सिंह कालड़ा, याद रखना है, Sampurn Singh Kalra is called as Gulzar. Next is 58, इसमें दूसरा जो अवार्ड दिया गया था राम भद्रा आचार्य जी को दिया गया है, ठीक है। तो Ram Bhadracharya ji is Hindu spiritual leader हैं, एजुकेटर हैं and writer of more than 240 book लिखी है इन्होंने। इनको 22 से ज्यादा भाषाओं का ज्ञान है, बोल सकते हैं ही इज पॉलीग्लोट, यानी कि जिस पॉलीग्लोट कौन होता है, इसको बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान होता है, ठीक है, जो बोल सकता है। तो इनको 22 से ज्यादा भाषाओं का नॉलेज है। इन्होंने बहुत सारी बुक लिखी है। इन्होंने एस्टेब्लिश किया था तुलसी पीठ इन चित्रकूट इन मध्य प्रदेश। तो तुलसी पीठ इनके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था चित्रकूट में, मध्य प्रदेश में। He is one of the present four Jagadguru Ram Bhadracharya of Ramananda sect. तो रामानंदा सेक्ट के अभी चार जगदगुरु रामानंदाचार्य हैं, रामनंदाचार्य हैं, जिनमें से एक ये हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम आ जाएंगे जनवरी से रिलेटेड art and culture के करंट अफेयर पे। तो जनवरी में क्या है, 22 जनवरी को हम सब जानते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा हुई थी राम मंदिर की अयोध्या में, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड है ये। तो प्राण पृष्ठ प्रतिष्ठा, ठीक है, प्राण प्रतिष्ठा क्या होती है ये, it is giving life to the idol. तो जो मूर्ति है उसको लाइफ देना होती है, ठीक है। It transform a idol into a deity, giving it the capacity to accept prayer and grant boon. तो एक आइडल को, एक मूर्ति को क्या है, भगवान बना देती है प्राण प्रतिष्ठा, ठीक है। तो मूर्ति को ये भगवान बना देती है, ठीक है। एंड ये फिर प्रेयर एक्सेप्ट करने लग जाती है और लोगों को आशीर्वाद भी देती है। इलेबोरेटेड अपॉन दी, इसका जो प्राण प्रतिष्ठा की जो प्रोसेस है that is elaborated in various Puranas में, जैसे कि मत्स्य पुराण है, वामन पुराण है, नारद पुराण में उसको मेंशन किया गया है। एंड इसमें क्या है, जो प्राण प्रतिष्ठा है मूर्ति की, वो दो तरह की मूर्ति के लिए की जाती है। एक मोबाइल मूर्ति होती है जिसको हम घर में रख सकते हैं, जिसको बोलते हैं चलित मूर्ति, एंड एज वेल एज दो स्थिर मूर्ति होती है, स्थिर यानी कि जो फिक्स्ड मूर्ति होती है, टेम्पल के अंदर जो मूर्ति रख दी जाती है, आइडल रख दी जाती है, वो स्थिर मूर्ति कहलाती है। एंड जबकि जो चलित मूर्ति है जो हमारे घरों में होती है वो ये होती है। तो उन दोनों के लिए क्या है, प्राण प्रतिष्ठा की जा सकती है।
प्राण प्रतिष्ठा के लिए क्या है, एक प्रोसेस होता है, मंत्राज एंचेंट किए जाते हैं। तो mantra is chanted for the pran pratishtha. तो prayer is for prayer is both for the idol to come to the life. तो इसके जब मंत्र पढ़े जाते हैं तब आ, ये दोनों के लिए होती है कि, कि वो मूर्ति में क्या है, पहले प्राण आ जाए, ठीक है, तो उसमें मूर्ति में पहले लाइफ आ जाए। Prayer is for both the idol to become life आ जाए, और ये जो मूर्ति है वो अपनी जिंदगी छोड़ दे, तो उसमें जो लाइफ आई है उसको छोड़ दे, उसके लिए भी तैयार रहे, क्योंकि मूर्ति क्या है कभी टूट सकती है, कुछ और हो सकता है, तो फिर क्या है दूसरी मूर्ति हमें इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो ये उसी टाइम पे ये प्रेयर की जाती है कि वो मूर्ति come to the life as well as it is ready to give that life, ठीक है। तो <clears throat> हर मूर्ति के लिए ये प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, परंतु दो ऑब्जेक्ट हैं, दो डिवाइन ऑब्जेक्ट हैं जिनके लिए प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं होती है। टू डिवाइन ऑब्जेक्ट, जिसमें से पहला है शालिग्राम। तो शालिग्राम है, it is found in the Gandaki river, तो गंडकी रिवर में पाई जाती है शालिग्राम, एंड उसमें इसकी जरूरत नहीं होती है प्राण प्रतिष्ठा की। दूसरा है नर्मदेश्वर। नर्मदेश्वर बेसिकली क्या है, एक शिवलिंग है जो कि पाया जाता है नर्मदा रिवर में, ठीक है, शिवलिंग है। Narmadeshwar is a Shivling found in the Narmada river, and second is the Shaligram, ठीक है। उनको दोनों को क्या है, प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं पड़ती है। They do not need pran pratishtha as they carry the divinity within them. तो उनमें क्या है, अपने आप में लाइफ होती है, ठीक है। शालिग्राम एज वेल एज नंदी नंदी नर्मदेश्वर, नर्मदेश्वर क्या है, शिवलिंग है, और शालिग्राम क्या है, एक शालिग्राम है जो कि पाया जाता है गंडकी रिवर में। नेक्स्ट जो मूर्ति पूजा, मूर्ति के प्राण प्रतिष्ठा के लिए जो पूजा की जाती है उसमें बहुत सारी स्टेजेस होती हैं। पहली जो स्टेट होती है उसमें वो होती है शोभा यात्रा निकाली जाती है। तो मूर्ति को क्या है, उसको टेंपल के चारों ओर घुमाया जाता है उसको, एंड फिर उसमें जय जयकार बोली जाती है, फिर ठीक है जय जयकार बोल दी जाती है, उसमें फिर लोग श्रद्धा से हाथ जोड़ते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या है कि लोगों के जो श्रद्धा भाव से क्या है मूर्ति में प्राण आ जाते हैं। फिर उसके बाद में अधिवास होता है, ठीक है। अधिवास में क्या है, मूर्ति को फिर इसमें अधिवास में इसमें क्या है, अलग अलग क्या है सॉल्यूशन में इसको क्या है मूर्ति को नहलाया जाता है, ठीक है। It is meant for heal up, तो जब मूर्ति बनाते हैं तो उसमें क्या है बहुत सारे औजार से उसको बनाया जाता है, ठीक है। तो उसमें माना जाता है कि मूर्ति को क्या है चोट आ गई है, ठीक है। तो उसमें जो अधिवास है फिर उसको स्नान कराया जाता है, तो उसको जो लेप वगैरह लगाया जाता है, जिसके कारण क्या है ये सारी इंजुरी है वो क्या है हील हो जाती है अधिवास में। फिर इसका रिचुअल बात हो, रिचुअल बाथिंग होती है मूर्ति की, फिर ओपनिंग ऑफ द आईज, फिर उसके बाद में इसकी आईज है मूर्ति की वो आई, आईज को ओपन किया जाता है, उसको बोलते हैं नेत्रो नेत्रोन नेत्रो उन्मीलन, जो आंखें खोलना होता है तो उसको नेत्रो उन्मीलन कहा जाता है। तो उसमें पीछे की साइड रह के आंखें खोली जाती है उसकी मूर्ति की, क्योंकि ये माना जाता है कि जो तेज है भगवान का वो कोई विदस्टैंड नहीं कर सकता, ठीक है।
Next is Madiga language. Madiga language है तो ये केरल की एक कॉलोनी में बोली जाती है, कुकनाम, ठीक है। तो ये चाकलिया कम्युनिटी है, चकालिया कम्युनिटी उनके द्वारा बोली जाती है। अभी इसके दो तीन स्पीकर रह गए थे, इट इज एंडेंजर्ड लैंग्वेज है, ठीक है। तो ये बेसिकली चाकलिया कम्युनिटी क्या है, एक अनटचेबल है, अनटचेबल है एंड ये पहले अनटचेबल थी, ठीक है। तो चाकलिया कम्युनिटी, तो ये शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी है केरला की, ठीक है। तो इन, इनका जो लो ग्रेड स्टेटस है जिसके कारण क्या है, ये लोग ये जिंदगी है वो छोड़ रहे हैं, ठीक है। तो मा-, Madiga language related with the Kerala से रिलेटेड है, चाकलिया कम्युनिटी इसको बोलती है, ठीक है, एंडेंजर्ड है ये। नेक्स्ट इज लैंग्वेज प्रिजर्वेशन के लिए कुछ, अ, स्टेप लिए गए हैं गवर्नमेंट ने। For example scheme for protection and preservation of endangered language, तो स्पील स्कीम चलाई थी गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने। उसके अंदर क्या है, central institute of Indian language है जो कि लोकेटेड है मैसूरू में, that work on the protection, preservation and documentation of the mother tongue. तो इनके प्रिजर्वेशन के लिए काम करता है, इसको जो है इसको डॉक्यूमेंट करने का काम करता है, ठीक है। एंड, uh, यूनेस्को ने क्या है, एंडेंजर्ड लैंग्वेज कौन सी होती है यूनेस्को के अंदर अनुसार, जिसके कम से कम, uh, जिसके दस हजार से कम स्पीकर हों, तो लेस देन टेन थाउजेंड पीपल जिसको बोलते हैं उसको एंडेंजर्ड लैंग्वेज कहा जाता है यूनेस्को के द्वारा, ठीक है। एंड इसको central institute of Indian languages है जो कि लोकेटेड है मैसूर में, वो इनको कंजर्व करने का काम करता है under the scheme SPEEL scheme के अंदर, scheme for protection of preservation, protection and preservation of endangered language of India. उसके अलावा यूजीसी भी क्या है, एंडेंजर्ड, अ, जो लैंग्वेज होती है उनके स्कीम के, अ, उनको प्रिजर्वेशन करने के लिए दो स्कीम चलाता है, funding support to the state universities for study and research in indigenous and endangered language में रिसर्च करने के लिए फंडिंग देता है स्टेट यूनिवर्सिटी को। उसके अलावा दूसरी यूजीसी की स्कीम है language in India and establishment of centre for endangered language in central university में ये सेंटर बनाता है and for the endangered languages के लिए सेंटर या चेयर बनाई जाती है यूजीसी के द्वारा। नेक्स्ट है वो टॉपिक है वो राजाओं की बावली। तो बावली क्या होती है, basically it is a step well होता है and a reservoir in which the water can be store, ठीक है। तो ये एक वेल होता है जिसमें वाटर स्टोर किया जाता है, उसको बावली बोलते हैं। तो ये राजाओं की बावली है, ये एक फेमस स्टेप वेल है, कहाँ पे, मेहरौली आर्कोलॉजिकल पार्क दिल्ली में लोकेटेड है। एंड इसको बनाया गया था पंद्रह सौ सोलह में बाय दौलत खान, दौलत खान के द्वारा इसको बनाया गया था। And he was administrator of Ibrahim Lodi का ये एक एडमिनिस्ट्रेटर था। तो राजाओं की बावली कहाँ पे लोकेटेड है, दिल्ली में लोकेटेड है, याद रखना है, मेहरौली पार्क में इसको बनाया गया था दौलत खान के द्वारा, ठीक है, लोधी डायनेस्टी से बिलोंग करता है ये। नेक्स्ट इज कालाराम टेम्पल। तो प्राण प्रतिष्ठा के दौरान ही क्या है, मोदी जी यहाँ पे गए थे कालाराम टेम्पल में। तो it is located in the Panchavati area on the bank of Godavari river. तो it is on the bank of Godavari river, Panchavati area में ये लोकेटेड है कालाराम टेम्पल। तो जो टेम्पल है बेसिकली इसकी जो मूर्ति है वो, अ, ब्लैक, अ, कलर के रॉक से बनाई गई है, इसलिए कालाराम बोलते हैं उसको। इट वाज बिल्ट इन, ये टेंपल है वो 1700, जो मॉडर्न टेंपल है इसमें ये सत्रह सौ बानवे में बनाया गया था by the effort of Sardar Rangarao Odhekar, Odekar, Odekar के एफर्ट से इसको बनाया गया था, सरदार रंगाराव ओडेकर के। इसमें क्या है, 14 स्टेप्स हैं, जो मेन टेंपल में 14 स्टेप्स हैं और हर एक क्या है इसमें चौदह, 14 क्या है स्टेप्स है और हर एक स्टेप है वो रिप्रेजेंट करता है 14 ईयर का जो वनवास हुआ था उसको रिप्रेजेंट करता है राम, भगवान राम के। तो इस टेंपल में क्या है 84 पिलर्स हैं, 14 इसमें स्टेप्स हैं जो कि उनके, अ, एग्जाइल के एक ईयर को रिप्रेजेंट करते हैं, एक एक ईयर को। इसमें 84 पिलर्स भी हैं इस टेंपल में, which represent the cycle of 84 lakh species that one has to complete in order to born as a human. तो एक ह्यूमन, एक स्पीसीज को ह्यूमन, उम, पैदा होने के लिए 84 लाख योनियों से गुजरना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए इसमें 84 पिलर हैं। एंड यहाँ पे इसी टेंपल पे क्या है, अ, कालाराम टेंपल में यहीं पे एजिटेशन किया गया था बाबा साहब अंबेडकर के द्वारा। एंड यहाँ पे क्या है, अ, पांडुरंग सदाशिव साने या फिर सेन गुरुजी के द्वारा, साने गुरुजी के द्वारा यहाँ पे, अ, टेंपल जो एंट्री का राइट डिमांड की गई थी दलित के लिए 1930 के अंदर, ठीक है। तो अंबेडकर का भी यहाँ पे, अ, क्या है एजिटेशन हुआ था और साने गुरुजी जो कि सदाशिव साने हैं, पांडुरंग सदाशिव साने, यहाँ इन, इन दोनों के द्वारा प्रोटेस्ट किया गया था, ठीक है। यहाँ पे तो जो पंचवटी एरिया है उसका क्या सिग्निफिकेंस है, तो पंचवटी एरिया में ये जो टेम्पल लोकेटेड है कालाराम जी का, ठीक है, भगवान कालाराम का। तो जो पंचवटी एरियाज, जो पंचवटी एरिया है इट कम फ्रॉम एग्जिस्टेंस, यहाँ पे क्या है 5 बनियान ट्री है, बेनियान ट्री है, तो इसलिए इसको बोला जाता है पंचवटी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है राम सीता और लक्ष्मण, अ, दंड का एरिया, राम सीता और लक्ष्मण, लक्ष्मण है वो दंडकारण्य जो एरिया है वहाँ पे, अ, जो उन्होंने एग्जाइल के अपने 14 ईयर्स में से कुछ साल यहाँ पे बिताए थे। और यहीं पे क्या है रावण है वो सीता को कैप्चर करता है, ठीक है, तो इसलिए हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है भारत रत्न। तो भारत रत्न अनाउंस किए गए थे, तो इसके बारे में देखते हैं। भारत रत्न, तो Bharat Ratna is India's highest civilian award है। They were institute, instituted in 1954 में इनको इंस्टीट्यूट किया गया था। And any person without any distinction of the race, occupation, position और सेक्स इज एलिजिबल फॉर भारत रत्न के लिए एलिजिबल है। एंड तो it can be given in any field of human endeavour में इसको दिया जा सकता है, ठीक है। तो कॉग्निशन ऑफ एक्सेप्शनल सर्विस और performance of highest order in it is given for the performance of highest order की परफॉर्मेंस के लिए दिया जाता है in any field of human endeavour, किसी भी फील्ड में इसको दिया जा सकता है, इसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। एंड इसका जो रिकमेंडेशन है वो प्राइम मिनिस्टर करते हैं टू दी प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट देते हैं और इसका जो रिकमेंडेशन है वो प्राइम मिनिस्टर खुद करते हैं, ठीक है। And annually award is restricted to maximum 3 दिया जा सकता था, परंतु इस बार 5 दिए गए हैं, ठीक है, तो इसको खुद ही ब्रीच कर दिया गया है।
तो Bharat Ratna award, the recipient receive a सनद, एक सर्टिफिकेट रिसीव करता है signed by the president and a people leaf shaped medal भी मिलता है। तो this award does not carry, जो भारत रत्न में कोई भी मॉनेटरी ग्रांट नहीं दी जाती है, कोई भी पैसा नहीं दिया जाता है। एंड ये फॉरनर्स को भी दिए गए हैं, तीन फॉरनर, मदर टेरेसा को दिया गया है, अब्दुल गफार खान को दिया गया है, नेल्सन मंडेला को भी ये प्राइज दिया जा चुका है Bharat Ratna. Mother Teresa, Abdul Ghaffar Khan, Nelson Mandela. तो first recipient of Bharat Ratna was C Raghav Rajagopalachari. C Rajagopalachari first recipient थे भारत रत्न के। सेकंड थे वो श्री, जो हमारे सेकंड प्रेसिडेंट थे राधाकृष्ण जी, वो थे सेकंड रेसिपिएंट, ठीक है। दिस अवार्ड जो स्पेसिफिकेशन क्या है इस भारत रत्न की, the original Bharat Ratna award design specified a 35 mm gold medal, 35 mm का सर्कुलर गोल्ड मेडल इसमें दिया जाना चाहिए था, featuring the sun and the Bharat Ratna is written in Hindi में लिखा हुआ है, ठीक है। एंड स्टेट एम्बलम भी बना हुआ है उस पर और उस पर मोटो भी लिखा हुआ है ऑन द रिवर्स में, ठीक है। ये पाँच लोगों को दिया गया है, जिसमें से पहला है वो कर्पूरी ठाकुर को दिया गया है, ये आप इनकी इमेज देख सकते हो, कर्पूरी ठाकुर। तो who was he? He was the, uh, former chief minister of Bihar थे एंड फ्रीडम स्ट्रगल में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। And he was jailed during the Quit India movement के दौरान इनको जेल हुई थी। And he is also called as Jannayak और, uh, पीपल लीडर्स भी बोला जाता है इनको। And he is seen as architect of social justice in India, ठीक है। इन्होंने पार्टिसिपेट किया था एंटी इमरजेंसी जो मूवमेंट हुए थे उनमें पार्टिसिपेट किया था। इन्होंने फिर बिहार का चीफ मिनिस्टर रहते हुए 1970 में अल्कोहल पे कंप्लीट बैन लगाया था, अल्कोहल पे कंप्लीट बैन, ठीक है। Implemented the layered reservation system, तो ये लेयर्ड रिजर्वेशन सिस्टम लेके आए थे। इन्होंने अपॉइंट किया था मुंगेरी लाल कमीशन, अपॉइंट किया था बिहार गवर्नमेंट के अंडर में, मुंगेरी लाल कमीशन में, आ, ने, जिसने 1976 में रिपोर्ट दी थी, जिसके आधार पे इन्होंने क्या है, आ, बैकवर्ड एंड मोस्ट बैकवर्ड को इसमें डिवाइड किया था, कम्युनिटीज को दो भागों में डिवाइड किया था, बैकवर्ड एंड मोस्ट बैकवर्ड। फिर उसने इन्होंने क्या है लेयर्ड, लेयर्ड, आ, रिजर्वेशन सिस्टम लागू किया था। बीसी के लिए अलग है, ठीक है, उसमें ईडब्ल्यूएस को भी रिजर्वेशन दिया गया था, वुमेन को भी रिजर्वेशन दिया गया था, तो सबको क्या है उन्होंने रिजर्वेशन दिया था। टोटल 26% रिजर्वेशन दिया गया था इनके द्वारा। तो उसको बोला जाता है मुंगेरी लाल कमीशन या फिर उसको कर्पूरी ठाकुर फार्मूला बोला जाता है। 26% रिजर्वेशन इनके द्वारा दिया गया था, ठीक है। एंड ये जो अभी जो रिजर्वेशन मिल रहा है उससे पहले का था, ठीक है, तो सबसे पहले इन्हीं के द्वारा स्टार्ट की गई थी रिजर्वेशन का सिस्टम। तो मुंगेरी लाल कमीशन इनके द्वारा अपॉइंट किया गया था। कर्पूरी ठाकुर फार्मूला इसका रिजर्वेशन से रिलेटेड है। And he participated along with JP Narayan in the total revolution में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, संपूर्ण क्रांति में इन्होंने लॉन्च की थी जेपी नारायण के साथ मिलकर। एंड इन्होंने national mid day meal scheme को बनाने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, ठीक है।
तो दूसरा जो अवार्ड दिया गया है भारत रत्न, वो दिया गया है पीवी नरसिम्हा राव जी को दिया गया है, ठीक है। तो PV Narasimha Rao ji was ninth prime minister of India during 1991 से लेके उन्नीस सौ छियानवे, एंड एलपीजी रिफॉर्म इन्हीं से रिलेटेड है, इन्हीं के द्वारा लाए गए थे। Chief minister of Andhra Pradesh के चीफ मिनिस्टर भी रहे थे। ही हैज पब्लिश्ड दी, इन्होंने क्या है ये बुक पब्लिश की है, जैसे कि सहस्रा फन, सहस्राफान, अबाला जीवितम, पन लक्षत कौन गेटो, तो ये इनकी बुक्स है, याद रख सकते हो, ठीक है। एलपीजी रिफॉर्म इनके द्वारा लाए गए थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक। नेक्स्ट इज चौधरी चरण सिंह को भी भारत रत्न दिया गया है, तो he was fifth prime minister of India, ठीक है। चीफ मिनिस्टर ऑफ यूपी रह चुके हैं ये, फॉलोवर ऑफ महात्मा गांधी, ये फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान जेल भी गए थे, बारह साल इनको जेल हुआ था, साल्ट लॉ तोड़ा, तोड़ा था इन्होंने, तो इनको क्या है बारह साल की जेल हुई थी। एंड इन्होंने लैंड होल्डिंग एक्ट लेके आए थे उन्नीस सौ साठ में ये, ठीक है। उसके अलावा author of several books and pamphlet भी लिखी थी इन्होंने, अबोलिशन ऑफ जमींदारी, cooperative farming accelerated, India poverty and its solution, peasant proprietorship और the land to the workers, and prevention of division of land holding, prevention of division of holding below a certain minimum, ठीक है। तो ये भारत के पांचवें प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। इनके जन्मदिन पे क्या है किसान दिवस हम बनाते हैं, कब सेलिब्रेट करते हैं हम किसान दिवस, ये आप मेरे को बताओगे कब आता है इनका जन्मदिन, ठीक है। नेक्स्ट है एम एस स्वामीनाथन। एम एस स्वामीनाथन को आप सभी जानते हो, father of Indian green revolution. तो इन्होंने कौन कौन से इंटरनेशनल अवार्ड जीते थे? रमन मैग्सेसे अवार्ड जीता था, Ramon Magsaysay award for community leadership इनको दिया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में इन्होंने जीता था। इसके अलावा Albert Einstein world science award nineteen eighty six में इन्होंने जीता था। इसके अलावा फर्स्ट जो वर्ल्ड फूड प्राइज था, फर्स्ट वर्ल्ड फूड प्राइज है वो इनको मिला था नाइनटीन एटी सेवन में, ठीक है। तो फर्स्ट वर्ल्ड फूड प्राइज भी इनको मिला है, ठीक है। तो इन्होंने रम-, रमन मैग्सेसे मिला हुआ है, अल्बर्ट आइंस्टीन मिला हुआ है, देन वर्ल्ड फूड प्राइज। उसके अलावा भारत में इनको लगभग भारत रत्न मिल गया। भारत रत्न से पहले इनको लगभग भारत के सारे ही अवार्ड मिल चुके हैं, पद्मश्री वगैरह सब मिल चुके हैं इनको, ठीक है। नेक्स्ट इज लाल कृष्ण आडवाणी जी, इनको भी क्या है भारत रत्न दिया गया है, ठीक है। ये भा-, भारतीय जनता पार्टी की को फाउंडेड, को फाउंडर थे, उन्नीस सौ अस्सी में इन्होंने अटल बिहारी जी के साथ मिलकर बनाई थी। डिप्टी, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर रहे थे इंडिया के दो हज़ार दो से दो, दो हज़ार चार तक, ठीक है। तो पांच लोगों को ये दिया गया है भारत रत्न इस बार, याद रखें, ठीक है। पर मैक्सिमम तीन को दिया जा सकता है, इस बार पांच को दिया गया है, ठीक है। Maratha military landscape of India, ये न्यूज में था। तो India has put its nominee to be inclusion in the UNESCO world heritage list में इसको इंक्लूड करने के लिए इंडिया ने इसका नॉमिनी दिया था, वर्ल्ड हेरिटेज इसको नॉमिनेट किया है दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए। It was established during the reign of Chhatrapati Shivaji Maharaj के दौरान ये मराठा मिलिट्री लैंडस्केप एस्टेब्लिश हुए थे। They were utilised by the Maratha army to develop the guerrilla warfare technique develop करने के लिए इनको बनाया गया था, इनको यूटिलाइज किया गया था, ठीक है। These were basically the, uh, military जो क्या थे फोर्ट्स हुआ करते थे जो कि डेवलप किए गए थे शिवाजी के द्वारा, ठीक है, शिवाजी और उसके बाद में जो रूलर आए थे उनके द्वारा।
Next is UNESCO recognized sites in India at present कितनी है? At present there are 42 sites हैं जो कि इंडिया में रिकॉग्नाइज की गई हैं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट, जिसमें से 34 कल्चरल साइट है, 7 नेचुरल साइट है और एक मिक्स्ड साइट है, मिक्स्ड हेरिटेज साइट है। आप मेरे को बताओगे, इसका नाम बताओगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में नाम बताइए। शांति निकेतन इंडिया की फोर्टी फर्स्ट, इकतालीसवीं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ठीक है। बयालीसवीं कौन सी है? थर्टीन सेंचुरी जो सेक्रेड एंसेम्बल टेम्पल्स थे ऑफ होयसला रूलर्स, बेलूर टेम्पल है, हालेबीडु टेम्पल है, सोमनाथपुरा का जो टेम्पल है वो क्या है, फोर्टी सेकेंड यूनेस्को रिकॉग्नाइज साइट है, ठीक है। इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं पहले। नेक्स्ट इज क्लासिकल लैंग्वेज। तो ममता बनर्जी ने बंगाली को क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस देने के लिए डिमांड की थी, ठीक है। तो इंडिया में अभी कितनी क्लासिकल लैंग्वेज है? देर आर 6 क्लासिकल लैंग्वेज। कौन कौन सी हैं? तमिल है, तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, उड़िया। याद रखना है कौन कौन सी है, तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम एंड उड़िया। क्लासिफिकेशन कैसे होता है इनको, किसी लैंग्वेज को कैसे क्लासिफाई किया जाता है क्लासिकल लैंग्वेज? तो उस लैंग्वेज की the language should have high antiquity of early text और रिकॉर्डेड हिस्ट्री ऑफ एटलीस्ट 1500 से लेके 2000 साल की उसकी हिस्ट्री होनी चाहिए, ठीक है। It should have a body of ancient literature text, ancient literature होना चाहिए इसका या फिर टेक्स्ट होना चाहिए which is considered as a valuable heritage by a generation of speaker, ठीक है, जिसको वैल्यूएबल हेरिटेज माने। Third is a literary tradition होना चाहिए दैट इज ओरिजिनल, तो ओरिजिनल लिटरेरी ट्रेडिशन होना चाहिए that is not borrowed from any other language और स्पीच कम्युनिटी से बोरोड नहीं होना चाहिए। Fourth is the classical language and the literature being distinct from the modern, जो क्लासिकल लिटरेचर है इसका वो मॉडर्न लिटरेचर से अलग होना चाहिए। There may also be a discontinuity भी हो सकती है between the classical language and its later form में डिसकंटिन्यूटी हो सकती है। तो these are the four condition जिसके आधार पे इसको लैंग्वेज का ये स्टेटस दिया जाता है। It should have history of कम से कम कितनी होनी चाहिए, 1500 से लेकर दो सौ सा-, 2000 साल की इसकी हिस्ट्री होनी चाहिए। एंशिएंट लिटरेचर टेक्स्ट होना चाहिए इसका, ओरिजिनल इसका लिटरेरी ट्रेडिशन होना चाहिए और distinct from the modern language से ये डिस्टिंक्ट होनी चाहिए, ठीक है, क्लासिकल लैंग्वेज। तो what are the benefit for the एक लैंग्वेज क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस मिला हुआ है तो उसके बेनिफिट क्या है? टू मेजर एनुअल अवार्ड्स है वो इस, इनको दिए जाते हैं। क्लासिकल इंडियन लैंग्वेज है उनको, उनमें दो मेजर अवार्ड दिए जाते हैं, इंटरनेशनल अवार्ड है उसके लिए एलिजिबल होते हैं, नॉमिनेट किया जाता है। एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है for studies in classical language can be setup किया जा सकता है, ठीक है, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया जा सकता है इसके लिए। इसके अलावा यूजीसी है वो गारंट देती है, उसके लिए यूजीसी भी है वो, आ, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में क्या है इनकी चेयर बनाती है, professional chair for classical language establish करती है। एंड यूजीसी है वो इसको रिसर्च प्रोजेक्ट को भी प्रमोट करती है इन लैंग्वेज में, ठीक है, तो इसके एडवांटेज हो गई। नेक्स्ट इज जीवन रक्षा पदक सीरीज ऑफ अवार्ड, तो जीवन रक्षक, जीवन रक्षा पदक सीरीज ऑफ अवार्ड, तो, तो ये अवार्ड है किसी के जीवन को बचाने के लिए है, कोई एक्ट ऑफ ब्रेवरी है उसके लिए दिए जाते हैं। तो these are the meritorious act of human nature जिसके लिए अवार्ड दिए जाते हैं for the saving the life of the person. President in award को देते हैं। इनके तीन कैटेगरी ऑफ अवार्ड हैं, ठीक है। इसमें तीन कैटेगरी ऑफ अवार्ड होते हैं, जिसमें पहला है सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक है, दूसरा उत्तम जीवन रक्षा पदक है, तीसरा है जीवन रक्षा पदक, ठीक है। तो इसमें तीन हो गए, पहला सर्वोत्तम है, दूसरा उत्तम है, तीसरा सीधा जीवन रक्षा पदक है, ठीक है। जो किसी की लाइफ बचाएगा उसके लिए ये दिया जाएगा। तो लाइफ बचाते हुए क्या है वो मर भी सकता है, तो इसको क्या है पोस्टहुमसली भी अवार्ड को दिया जा सकता है। एंड, uh, पर्सन फ्रॉम दी, कोई भी किसी की जान बचा सकता है, तो everyone is eligible for this award, it can be given posthumously भी दिया जा सकता है, ठीक है। इसमें क्या है, एक मेडल दिया जाता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है, certificate is signed by the union home minister के द्वारा साइन किया जाता है, एंड एक लमसम मॉनेटरी अलाउंस भी दी जाती है। तो जीवन रक्षक पदक अवार्ड आपको पता चल गए, तीन कैटेगरी हैं, सर्वोत्तम, उत्तम एंड जीवन, ठीक है। Next is Kottai Amir communal harmony award. Kottai Amir communal harmony award है वो तमिलनाडु की गवर्नमेंट देती है, एंड ये इसको दिया गया था मोहम्मद जुबैर जो कि अल्ट न्यूज के फाउंडर थे, उसको दिया गया था, ठीक है। Next is Rohan Bopanna. Rohan Bopanna became the oldest tennis player to achieve the world number 1 ranking in the men's double during Australia Open. तो ये वर्ल्ड के सबसे बुढ़े आदमी बन गए हैं, टेनिस प्लेयर बन गए हैं, जो जिन्होंने क्या है वर्ल्ड की नंबर 1 रैंकिंग हासिल की थी, ठीक है। काफी इंस्पायरिंग है, ठीक है, ड्यूरिंग ऑस्ट्रेलिया ओपन के दौरान। नेक्स्ट इज राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023। तो इनको अनाउंस कौन करता है? Ministry of youth affair in award को अनाउंस करती है, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, खेल को प्रोत्साहन के लिए जो पुरस्कार दिए जाते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट इनको इनको देता है, प्रेसिडेंट देता है, और इनको अनाउंस कौन करता है? Ministry of youth affairs. They were initiated in 2009 में इनको शुरू किए गए थे। They are given to the corporate entities को दिया जाता है जो कि स्पोर्ट्स को प्रमोट करती है, एक्टिविटीज को। तो corporate entity can be in private sector as well as public sector की एंटिटी हो सकती है। स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड है, एनजीओ है और एनी बॉडी है, स्टेट और नेशनल लेवल की बॉडी है, उनको ये दिए जाते हैं। That play a visible role in area of sports promotion and development में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, उन बॉडीज को ये दिया जाता है। तो 2023 का जो प्राइज है in the field of CSR, तो सीएसआर यानी कि जो, अ, सीएसआर के फील्ड में उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेट लिमिटेड को दिया गया है। Sports promotion in the, uh, through the CSR corporate social responsibility के द्वारा जो स्पोर्ट्स प्रमोशन के फील्ड में उड़ीसा माइनिंग को दिया गया है। उसके अलावा Jain deemed to be university है बेंगलुरु में, एक जैन, एक जैन डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है, उसको क्या है, यंग टैलेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए इसको राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिया गया है। तो उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेशन को दिया गया है सीएसआर की कैटेगरी में, Jain deemed to Jain deemed to be university Bengaluru को इस कैटेगरी में दिया गया है आइडेंटिफाइंग द टैलेंट, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। नेक्स्ट इज फीफा 1904। FIFA was established in 1904 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था फीफा, और it is also called as the Federation International de Football Association, इसकी फुल फॉर्म है। And it is the governing body of football की ये गवर्निंग बॉडी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जूरिच इन स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है फीफा का। Membership it it has 211 national association की इसकी मेंबरशिप है। And FIFA is a member of International Football Association Board का मेंबर है। FIFA is a member of International Football Association Board का मेंबर है। International IFAB football association board है, ये जो है वो कानून बनाता है, लॉ बनाता है फुटबॉल के गेम का लॉ कौन बनाता है? इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन बोर्ड बनाता है। एंड तो गवर्निंग बॉडी है, इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी ये है फीफा है, और लॉ बनाने की बॉडी ये है, ठीक है। तो ये फीफा है, अवार्ड देता है हर साल, ठीक है। तो मेसी है, लियोनेल मेसी है, it become the best male player FIFA award इनको दिया गया था 2023 का best male player of the year award, ठीक है। तो लगातार दूसरी बार इन्होंने मेसी ने अवार्ड जीता था ये। उसके अलावा जो स्पेन की एतियाना बोनमाटी है, एतियाना बोनमाटी, इनको दिया गया था women best player of the year 2023 का अवार्ड, ठीक है। तो FIFA player of the year award male category में मेसी हैं और फीमेल कैटेगरी में एताना बोनमाटी, ठीक है। हेडक्वार्टर कहां पे फीफा का? जूरिच में है, 1904 में ये एस्टेब्लिश हुआ था। नेक्स्ट इज 96th academy award. तो 96th अकेडमी अवार्ड और ऑस्कर इनको बोला जाता है, ऑस्कर 2024 है, ये दिए जाते हैं Academy of Motion Picture Art and Science. तो this award are given by Academy of Motion Picture Art and Science के द्वारा दिए जाते हैं। दे वर एस्टेब्लिश्ड इन 1927 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था ऑस्कर अवार्ड को। एंड ये हॉलीवुड शहर है लॉस एंजल्स में, कैलिफोर्निया में, इन यूएसए, वहां पे ये अवार्ड दिए जाते हैं। तो 2024 के ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट पिक्चर का अवार्ड दिया गया है ओपनहाइमर को दिया गया है, ठीक है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है ओपनहाइमर के ही एक्टर थे सिलियन मर्फी, उनको दिया गया है। एक्ट्रेस का अवार्ड है वो एमा स्टोन को दिया गया है पुअर थिंग फिल्म के लिए। एंड बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड है वो क्रिस्टोफर नोलन को दिया गया है फॉर ओपनहाइमर फिल्म के लिए। एंड बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड है वो रॉबर्ट डाउनी जूनियर को दिया गया है फॉर दी ओपनहाइमर के लिए, ठीक है। तो ज्यादातर अवार्ड इसमें ओपनहाइमर को ही दिए गए हैं, सिलियन मर्फी इसके हीरो थे। एंड फीमेल जो बेस्ट एक्ट्रेस का है वो एमा स्टोन को दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट इज गुजरात गवर्नमेंट है वो गांधी के जो आश्रम थे उनको रिवाइव कर रही है। उनमें से एक जो आश्रम है कोचराब आश्रम, उसको रिवाइव कर दिया गया है, ठीक है, उसका रिनोवेट किया गया था। तो Gandhi Ashram memorial and precision development project is located along the Sabarmati river पे लोकेटेड है। तो गांधी के सेटलमेंट्स के बारे में बताया हुआ है, गांधी ने कहाँ कहाँ सेटलमेंट एस्टेब्लिश किए थे।
तो गांधी ने, महात्मा गांधी ने क्या है, फिनिक्स सेटलमेंट है वो 1904 में बनाया था। कहाँ पे? Natal Province in South Africa में ये बनाया था, ठीक है। तो 1904 में फिनिक्स सेटलमेंट बनाया था नेटल में, ठीक है। Natal is located in South Africa. फिर गांधी ने एस्टेब्लिश किया था टॉलस्टॉय फोरम। टॉलस्टॉय फोरम 1910 में एस्टेब्लिश किया गया था near Johannesburg in South Africa, ठीक है, साउथ अफ्रीका में। फिर इंडिया में आते हैं 1915 में। फिर, फिर जो गांधी का जो पहला भारत में आश्रम था वो कौन सा था? कोचराब आश्रम था। ये फर्स्ट इंडियन, इंडिया के अंदर आश्रम है गांधी का, ठीक है। कोचराब आश्रम 1915 में, ये अहमदाबाद में एस्टेब्लिश किया गया था साबरमती के किनारे इन इंडिया, ठीक है। उसके बाद में 1917 में साबरमती आश्रम एस्टेब्लिश किया जाता है। 1915 में गांधी का पहला आश्रम है कोचराब में एस्टेब्लिश किया जाता है। दूसरा है वो साबरमती में 1917 में एस्टेब्लिश किया जाता है, साबरमती अहमदाबाद में ही, ठीक है। तीसरा है सेवाग्राम आश्रम। सेवाग्राम आश्रम 1936 में एस्टेब्लिश किया जाता है in Wardha. Sevagram Ashram is located in Wardha, ठीक है। तो गांधी जी ने ये साबरमती आश्रम छोड़ दिया था, फिर वो वर्धा में रहने लग गए थे, ठीक है। जब तक इंडिपेंडेंस नहीं मिलेगी तो उन्होंने बोला था ऐसा। साल्ट सत्याग्रह के बाद में Sevagram Ashram is in located in Wardha. Next is Singpho community. तो सिंगपो कम्युनिटी क्या है? It is basically ethnic group है जो कि 27 कंट्रीज में पाया जाता है, इंक्लूडिंग इंडिया, चाइना में ये देखने को मिलते हैं। तो इंडिया में ये नॉर्थ ईस्ट में ये कम्युनिटी देखने को मिलती है, अरुणाचल और असम में। और एक सिंगपो, सिंगपोज अपराइजिंग भी हुई थी, एक विद्रोह है, सिंगपोज विद्रोह हुआ था 1843 में। सिंगपोज अपराइजिंग 1843 में हुई थी। एंड जब ब्रिटिश क्या है फॉरेस्ट पे कब्जा कर रहे थे, तो लैंड एनक्रोच कर रहे थे, तब अरुणाचल प्रदेश में ये अपराइजिंग हुई थी in the Tirap district of Arunachal Pradesh, ठीक है। तो Singpho's uprising took place in Tirap in Arunachal Pradesh against the land encroachment by the Britishers in the 1843. Next is Mohenjo-daro. Mohenjo-daro is basically a fortified Harappan era settlement है, दैट इज ये रिसेंटली ये मिला है, हड़प्पन एरा का सेटलमेंट है ये, इसकी खुदाई वगैरह हुई है तो ये मिला था अभी। कहाँ पे ये लोकेटेड है? ये कच्छ गुजरात में लोकेटेड है। Mohenjo-daro is located in Kutch Gujarat, ancient का हड़प्पन एरा सेटलमेंट है ये। Next is Paruveta festival. Paruveta festival है, it is celebrated at Shri Narasimha Swamy temple in Ahobilam, Andhra Pradesh में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। Paruveta festival is celebrated in the Shri Narasimha Swamy temple, ठीक है। It is also called as, also known as mock hunting festival भी कहा जाता है इसको। नेक्स्ट इज श्री प्रभुपदा। तो श्री प्रभुपदा, इनका 150th एनिवर्सरी, बर्थ एनिवर्सरी अभी सेलिब्रेट की गई थी श्री प्रभुपदा जी की, ठीक है। He is founder of ISKCON movement का ये फाउंडर थे। तो ISKCON movement basically it is international society for Krishna conscious, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म है international society for Krishna conscious, भगवान कृष्णा को ये डेडिकेटेड है, जिसको हरे कृष्णा मूवमेंट भी कहा जाता है, ठीक है। And its aim is to spread the teaching of Bhagavad Gita and the principle of Bhakti Yoga, ठीक है। तो कृष्ण की भक्ति को ये सिखाते हैं, ठीक है। हरे कृष्णा मूवमेंट के फाउंडर हैं श्री प्रभुपदा, ठीक है।
And he is also the founder of the Gaudiya mission. तो गौड़िया मिशन के भी फाउंडर हैं श्री प्रभुपदा, ठीक है। Is play, uh, the Gaudiya Mission has played a vital role in preserving and spreading the fundamental tenet of Vaishnava faith. Vaishnava faith को इसको प्रिजर्व करने में, प्रोटेक्ट एंड प्रोटेक्ट करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है गौड़िया मिशन के द्वारा, ठीक है। Gaudiya Mission was established by Srila Prabhupada, ठीक है, इस्कॉन मूवमेंट के जो फाउंडर हैं। नेक्स्ट इज रानी चेन्नम्मा। तो रानी चेन्नम्मा की 200वीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई थी, अभी हुई थी किट्टूर रिवोल्ट की 200वीं एनिवर्सरी हुई थी, ठीक है। तो Kittur revolt was led by Rani Chennamma के द्वारा लेड किया गया था। एंड किट्टूर है वो मॉडर्न डे कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है। And Rani Chennamma was married, she was married to the Raja Mallas Raja of Kittur. तो जो राजा था उससे ये इनकी शादी हुई थी, फिर इनकी राजा की डेथ हो जाती है, फिर ये एक सन को अडॉप्ट करती है जिसको डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के द्वारा ये रिजेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है, डलहौजी के द्वारा। तो उसके बाद में फिर ये रिवोल्ट कर देती है, किटूर रिवोल्ट होता है। फिर वहां में क्या है, किटूर रिवोल्ट होता है, रानी चेन्नम्मा रिवोल्ट कर देती है। नेक्स्ट इज एक मूवी आई है ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन। तो this movie is related with biography of, this movie is based upon the biography of Usha Mehta के बायोग्राफी बेस्ड है। उषा मेहता के बारे में हमें जानना चाहिए। एक बार मूवी पूछी गई थी, uh, कौन सी मूवी आई थी, एक मूवी आई थी 2016 में आई थी, तब उसको पूछा गया था, ठीक है, किससे रिलेटेड है वो। तो it was based upon the biography of Usha Mehta की बायोग्राफी बेस्ड है। It was inspired by Mahatma Gandhi से, she was Usha Mehta was inspired by Mahatma Gandhi and she join the Quit India movement, उन्होंने ज्वाइन किया था। She establish the Congress radio को एस्टेब्लिश करने में, अंडरग्राउंड रेडियो को एस्टेब्लिश करने में उषा मेहता का एक इंपॉर्टेंट रोल था, ठीक है। Underground radio in Mumbai, part of Quit India movement में she has participated in, तो कांग्रेस रेडियो था, it was a part of Quit India movement का पार्ट था। And Congress radio was used by Mahatma Gandhi and to के द्वारा यूज किया गया था, महात्मा गांधी ने भी यूज किया था, ठीक है, लोगों को इंस्पायर करने के लिए to join the national freedom struggle movement, ठीक है। एंड जो कांग्रेस रेडियो को ऑर्गेनाइज उषा मेहता के साथ कौन कौन से थे, बाबू भाई खाकड़, खाकर, विठल भाई जावेरी, चंद्रकांत जावेरी, नरीमन प्रिंटर। तो ये आ, लोग थे, वो इनके साथ मिलके उषा मेहता ने इसको कांग्रेस रेडियो को ऑर्गेनाइज किया था। उषा मेहता, बाबू भाई खाकर, इनका नाम देख सकते हो आप। नेक्स्ट इज बाटा दरवाथान। तो बाटा ड्रावाथान या फिर दरवासान है, ये थान है। थान क्या होता है, एक सेक्रेड साइट होती है। तो it is a sacred site for Assamese Vaishnavite के लिए एक सेक्रेड साइट है। And it is basically in the Nagaon, Nagaon district है ऑफ असम में ये पड़ती है, ठीक है। तो इट इज, तो यहाँ पे क्या है, it is this place is a birth worth.
It is the place birth of the Shankardev का, कहाँ पे यहाँ पे जन्म हुआ था नगांव में, एंड वहां पे ये जो थान है वो पड़ता है, ठीक है। एंड शंकरदेव ने एक फिलोसफी, शंकरदेव की क्या फिलोसफी थी? एक सारण नाम धर्मा, एक सारण नाम धर्मा की फिलोसफी थी। And he emphasize on the bhakti marg, bhakti to the Lord Krishna, focusing on the singing and congregational singing of his name and deed, ठीक है। तो इन्होंने भक्ति मार्ग पे फोकस किया था शंकरदेव ने। एक सारण नाम धर्मा किसकी फिलोसफी है? शंकरदेव की फिलोसफी है, याद रखना है, ठीक है। Next is Shore temple. Shore temple is located in Mamallapuram, Mahabalipuram में लोकेटेड है तमिलनाडु में। And this complex is dedicated to Lord Shiva as well as Lord Vishnu, दोनों को डेडिकेटेड है शोर टेम्पल। एंड सातवीं सेंचुरी में इसको बनाया गया था, नरसिम्हन टू के राइन के दौरान इसको बनाया गया था, पलवा किंग के दौरान। तो this temple was built by the Pallava dynasty and Narasimhan, Narasimha Varman two है, ये पलवा किंग है, उसके द्वारा इसको बनाया गया था शोर टेम्पल, ठीक है। कहाँ पे लोकेटेड है? मामलापुरम या फिर Mahabalipuram in Tamil Nadu. Next is Sangeet Natak, Sangeet Natak Akademi awards. पानी पीना पड़ेगा। संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड तो ये दिए जाते हैं संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा दिए जाते हैं। Sangeet Natak Akademi is an autonomous body है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की, जो एस्टेब्लिश हुई थी 1953 में। तो Sangeet Natak Akademi was establish in 1953, ठीक है। तो चेयरमैन होता है संगीत नाटक अकेडमी का, that is appointed by president of India के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, फॉर ए 5 ईयर टर्म के लिए इसको अपॉइंट किया जाता है। जो एकेडमिक अवार्ड हैं दे कैरी 1 लाख रुपए दिए जाते हैं। जो, जो साहित्य अकेडमी अवार्ड, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड होते हैं उसको 1 लाख रुपए दिए जाते हैं। इसके अलावा एक ताम्र पत्र भी मिलता है और एक अंग वस्त्र भी मिलता है, ठीक है। Who is eligible for Sangeet Natak Akademi award के लिए कौन एलिजिबल है, ठीक है। इसमें एक साल में क्या है, मैक्सिमम 41 और 41 अवार्ड दिए जा सकते हैं। संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड 41 दिए जा सकते हैं और संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप दी जा सकती है 40, ठीक है। एंड तो अ-, अवार्ड्स के लिए क्या है, तो 50 साल से ज्यादा का बंदा होगा तो उसको अवार्ड दिया जाएगा। संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड के लिए कम से कम 50 साल की उम्र होनी चाहिए आपकी, और संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप है वो कम से कम उसके लिए 35 साल की उम्र होनी चाहिए आपकी। एंड मुर्दा लोगों को ये फेलोशिप नहीं दी जाती है या फिर अवार्ड भी नहीं दिया जाएगा ना। A deceased person can not be consider as a academy Ratna और पुरस्कार इसको नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा ये संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिए जाते हैं, 1 लाख रुपए इसमें दिए जाते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है, एक साल में 41 अवार्ड दिए जा सकते हैं, 40 फेलोशिप दी जा सकती है। अवार्ड के लिए चाल-, 50 साल का होना पड़ेगा आपको और फेलोशिप के लिए 35 साल का, ठीक है। तो ये था हमारा 3 महीने का करंट अफेयर, इसमें लगभग सारा पोर्शन कवर हो चुका है। धन्यवाद। एंड यदि आपको पसंद आए तो please like, share and subscribe.